हेलो welcome दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक बार फिर से नई वीडियो में हाजिर हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आप कैसे बिना पैसा खर्च किए कोचिंग संस्थान खोल सकते हैं। ना कोई रजिस्ट्रेशन का पैसा देना है, ना किराया देना है किसी भी जगह का, और ना ही आपको सीट वगैरह खरीदना है। तो अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये आप कैसी बातें बता रहे हो, कैसे होगा ये कोचिंग संस्थान, कैसे चलेगा। तो दोस्तों आप डेफिनेटली कोचिंग संस्थान खोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप घर बैठे काम कर सकते हैं। कैसे? तो देखिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, इसके लिए देखिए आपको क्या करना होगा। इसके लिए आप ऑनलाइन कोचिंग संस्थान खोल सकते हैं। इसके लिए देखिए आप क्या कर सकते हैं, आप ऑनलाइन यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर सकते हैं और उस पर आप coachingclasses प्रोवाइड कर सकते हैं। देखिए जब आप ऑनलाइन यूट्यूब चैनल स्टार्ट करेंगे तो आपको कुछ भी पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। जो आपको रजिस्ट्रेशन का चार्ज देना पड़ता है वो सब कुछ नहीं करना है, केवल आपको ऑनलाइन पढ़ाना है। और ऑनलाइन पढ़ाते समय आपको ना कोई सीट की ज़रूरत है, ना ही किसी जगह किराया देना, आप घर बैठे ही सारे काम कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात ये आती कि यूट्यूब चैनल कैसे ओपन करें, तो आप यूट्यूब चैनल ओपन कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, यूट्यूब की जो इन्फॉर्मेशन है वो आप YouTube tips and tricks playlist हमने बनाई हुई है, उसमें आप जाइए, सारे वीडियोस देखिए कि चैनल का क्या नाम रखेंगे, कैसे वीडियो रैंक करेगा, किस नाम को रखने से जल्दी रैंकिंग आएगी, कैसे लोगों तक वीडियो पहुंचेगा, किस तरीके से करना चाहिए, सेटअप कैसे बनाएंगे, लाइटनिंग कैसे करेंगे, सारे वीडियोस यूट्यूब के आपको मिल जाएंगे हमारे YouTube tips and tricks playlist में। अब देखिए इसके बाद हम आपको बताएंगे कि जब आप सोच लें कि हाँ आपको कोचिंग संस्थान ओपन करना है, तो देखिए अगर आपके अंदर टैलेंट है और आपके पास पैसे की कमी है तो यूट्यूब सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है। अब देखिए यहाँ पर आपको मैं कुछ पॉइंट बताना चाहूँगा जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, जब आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करें तो आप अपना एक Facebook Page ज़रूर बनाएं। देखिए Facebook Page बनाने से क्या होता है, जो फेसबुक की ऑडियंस है वो आपके यूट्यूब पर भी आ जाती है, तो आपके पास क्या ऑडियंस जल्दी से आ जाएगी। अब देखिए यूट्यूब में अच्छी बात यह है कि आप यहाँ से अनलिमिटेड पैसा कमा सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे सर अनलिमिटेड पैसा कैसे कमा सकते हैं, जो ऑफलाइन coachingcenter होता है उससे ज़्यादा आप ऑनलाइन में कमा सकते हैं। अब यहाँ पर आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर क्या रास्ता है, कैसे कमाएंगे। तो देखिए रास्ता ये है कि जो कई एजुकेटर्स हैं मैंने देखे हुए जो ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, अब वो क्या करते हैं, पहले तो फ्री पढ़ाते हैं, फ्री पढ़ाते रहते हैं, पढ़ाते रहते हैं, फिर उसके बाद क्या करते हैं, जब उनके पास ऑडियंस आ जाती है तो ऑडियंस आने के बाद वो क्या करते हैं, एक कोर्स ला देते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे और उस कोर्स को ऑनलाइन बेचना शुरू करते हैं, ऑनलाइन सेलिंग स्टार्ट करते हैं। तो जो ऑडियंस होती है, ऑडियंस में से ही कई लोग उस कोर्स को ले लेते हैं और उस कोर्स को लेने के बाद वो पैसे देते हैं, जो भी आप फीस रखते हैं उसका पेमेंट उनको मिल जाता है। ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव तरीका है, इस तरीके से लोग कमा रहे हैं। अब दूसरा तरीका होता है यूट्यूब एडवर्टाइजमेंट। देखिए, यूट्यूब पर जो ऐड आते हैं तो यूट्यूब में ऐड के थ्रू भी आपको पैसा मिलता है, वो दूसरा तरीका है। लेकिन जो कोर्स सेल के लोग पैसा कमाते हैं, कोर्स सेल करके वो ज़्यादा कमा ले जाते हैं और यूट्यूब एडवर्टाइजमेंट से इतना ज़्यादा पैसा नहीं आ पाता है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो यूट्यूब एडवर्टाइजमेंट से पैसा क्या है, ज़्यादा आ जाता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ज़्यादा चलता है। एडवर्टाइजमेंट क्या होता है कि लॉन्ग टर्म में चलता रहता है आपके वीडियोज़ पर। तो जैसे मान लीजिए आपने एक वीडियो बना दिया, अब जब जब कोई भी एस्पिरेंट या कोई भी जो ऑडियंस है आपका वीडियो देखेगा, तब तब जब ऐड आएगा तब तब उसका पैसा मिलेगा, जो भी यूट्यूब क्रिएटर होगा उसको। तो ऑनलाइन में पैसा अच्छा कमा सकते हो। और देखिए इसमें और भी रास्ते हैं, केवल इतना ही नहीं है कि आप केवल coachingcenter से करेंगे। इसमें एक होता है अफिलिएटिंग मार्केटिंग। अब आप सोच रहे हैं सर अफिलिएटिंग मार्केटिंग कैसे करेंगे, अभी तो आप पढ़ाने का बता रहे थे, अब अफिलिएटिंग मार्केटिंग कैसे आ गया बीच में? तो देखिए अफिलिएटिंग मार्केटिंग ऐसे आ गया कि जब आप अफिलिएटिंग मार्केटिंग करेंगे, देखिए अफिलिएटिंग मार्केटिंग में क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना, बहुत आसान होता है। आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए आपने यूट्यूब चैनल बना लिया, आपने Facebook Page बना लिया, तो आप क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए आपने कोई क्लास दी बच्चों को, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप जो क्लास पढ़ा रहे होंगे, किसी भी क्लास का पढ़ा रहे हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो आप जिस क्लास को पढ़ा रहे हैं उस क्लास की आप बुक्स बताएंगे बच्चों की, बेटा ये बुक तुम ले लेना, ये बुक काफ़ी अच्छी है, इससे तुम्हारा एग्जाम में प्रिपरेशन अच्छे से होगा, ये आप बताओगे, ये हंड्रेड परसेंट बात है। अब आप क्या करेंगे, उसी का जो लिंक होगा वो अमेजॉन और फ्लिपकार्ट, ये वेबसाइट्स हैं, अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से लिंक आप कॉपी करेंगे, उस लिंक को शेयर कर, शेयर करेंगे किसमें, अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और साथ ही साथ किस पर, Facebook Page पर। तो जब कोई व्यूअर लिंक पे क्लिक करेगा और प्रोडक्ट सेल करे, सेल कर रहा हूँ, प्रोडक्ट बाय करेगा, तो उसका परसेंटेज आपको मिलेगा। अब देखिए एक बात ये ध्यान रखिएगा कि इसका जो लिंक होता है, जब आप कर देते हैं पेस्ट, अगर मान लीजिए उसने उस लिंक पे क्लिक करके वो प्रोडक्ट ना खरीद के कोई दूसरा प्रोडक्ट खरीद लिया, तब भी आपको पैसा मिलता है। ये सबसे अच्छी बात है यहाँ पर। अगर मान लीजिए आपके लिंक पे क्लिक किया, उसको वो प्रोडक्ट समझ, समझ में नहीं आया, उसी की वजह से उसने दूसरा प्रोडक्ट ले लिया, तो उसका भी परसेंटेज आपको मिलेगा, क्योंकि वो आपके लिंक पर क्लिक करके गया था।
अब देखिए एफिलिएटिंग मार्केट से ही पैसा कमा सकते हैं। अब देखिए एफिलिएटिंग मार्केटिंग शुरू करने के लिए आपको साइन इन करना होगा। हमने ऑलरेडी वीडियो डाले हुए हैं कि एफिलिएटिंग मार्केटिंग कैसे करते हैं, किस तरीके से रजिस्टर करना है, सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। आप क्या करेंगे, यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स में जाएंगे और एक प्लेलिस्ट है पैसा बोलता है, उसमें भी काफ़ी वीडियोज़ हैं। और तीसरी प्लेलिस्ट है हमारी यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स, उसमें आप जाइए, पहले नॉलेज लीजिए। देखिए ऑनलाइन में क्या है, सबसे बड़ी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर देखिए ऑनलाइन में क्या होता है, ऑडियंस होती है, जो भी बच्चा आपसे पढ़ने आया हुआ है वो आपको नहीं जानता है, आपको कैसे जानेगा? आपकी फेस वैल्यू से आप कैसे उसको समझा रहे हो, आप उसको क्या समझा रहे हो, जो आप समझा रहे हो क्या वो समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, क्या आप समझ रहे हो कि नहीं? आप comment बॉक्स जरूर बताना कि आप समझ रहे हो कि नहीं। इसी तरीके से आप पूछोगे अपनी ऑडियंस से कि आप समझ रहे हो कि नहीं। अब देखो बच्चे खुद बताएंगे, और जब आप अच्छा नहीं बताओगे तो लोग बुरा comment करके जाएंगे। अब बुरा comment आए तो घबराना नहीं, वो रे comment में ये देखो क्या निगेटिविटी उसने बताई है, जो भी निगेटिविटी बताई हुई है उसमें इम्प्रूवमेंट करना है, उसमें इम्प्रूवमेंट करना है। देखिए जब भी आप स्टार्टिंग में यूट्यूब चैनल पे आओगे तो यहाँ पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट ये होता है कि यहाँ पर जो कैंडिडेट पढ़ने आया होता है ऑनलाइन में, तो वो क्या करता है, आप पर बिलीव नहीं कर रहा होता है स्टार्टिंग में, क्योंकि आपका चैनल नया नया होता है। और कई लोग जब नेगेटिव comment किसी एक ने किया तो उसको देख के कोई दूसरा बच्चा भी comment कर देता है, और जब इस तरीके से comment आते हैं तो फिर अगर आप डीमोटिवेट हो गए कि हमको लोग गड़बड़ कह रहे हैं, ऐसा कह रहे हैं, वैसा कह रहे हैं, तो फिर भाई आप क्या है, अपने आप में डीमोटिवेट होकर थक जाओगे। तो थकना नहीं है, आपको आगे बढ़ना है। देखिए क्या आपको नहीं पता कि आप क्या पढ़ा रहे हो, तो भाई अगर आप पढ़ा रहे हो अच्छा तो डेफिनेटली कुछ समय तक हो सकता है नेगेटिव comment आए, तो आप नेगेटिव comment को डिलीट करिए, आगे बढ़िए और अच्छी क्वालिटी लाइए। देखिए यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है, वो है वीडियो क्वालिटी। देखिए जब तक आपके वीडियो की क्वालिटी अच्छी नहीं होगी, आपके ऑडियो की क्वालिटी अच्छी नहीं होगी, आपका वे ऑफ एक्सप्रेशन अच्छा नहीं होगा, तब तक ऑडियंस आपसे एंगेज नहीं रहेगी। और देखिए जितना ज़्यादा एंगेजमेंट आपके पास होगा, जितने ज़्यादा लोग आपको देखना चाहेंगे, उतना ही ज़्यादा आपके वीडियोस पर एड्स आएंगे। एड्स आएंगे तो फिर पैसा आएगा, और पैसा आएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि आप पैसा कमाना चाहते थे, आप online coaching centre open करना चाहते थे, वो आपका जो टारगेट है वो अकम्प्लिश हो जाएगा, पूरा हो जाएगा आपका टारगेट, और आप अच्छी अर्निंग कर पाएंगे। देखिए मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगा। अगर आपने सोच लिया कि हाँ आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करेंगे, तो ध्यान ये रखेंगे आपके चैनल का नेम आप वो देंगे जो किसी और के चैनल का नेम ना हो।
अगर आपने किसी के दूसरे का चैनल का नेम कॉपी कर लिया और जब कोई पर्सन आपके चैनल के नेम को सर्च करेगा तो दूसरे पर्सन के सब्सक्राइबर ज़्यादा होने की वजह से उसका चैनल दिख जाएगा उस पर्सन को और आपका चैनल नहीं पहुंच पाएगा। तो आप वही नेम देंगे जो किसी दूसरे पर्सन ने नेम नहीं दिया हुआ है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखेंगे, चैनल का नेम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और सही नेम दें और ऐसा नेम दें जो आसानी से पढ़ा जा सके और सर्च किया जा सके। और दोस्तों इसमें जो टेक्निक्स होती हैं उनको पहले आप जानें। इसके लिए मैंने आपको बता ही चुका हूं कि आपको तीन प्लेलिस्ट में जाना है। एक मैंने बताई आपको यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स, दूसरी मैंने आपको बताई home tuition and home tutor playlist, और तीसरी मैंने आपको बताई पैसा बोलता है। इन तीन प्लेलिस्ट में जाइए और अपने मतलब का जो कंटेंट है उसको देखो, और देखने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम आए और इस वीडियो को देखने के बाद कोई प्रॉब्लम महसूस कर रहे हो तो comment बॉक्स दे रखा है यूट्यूब ने, उसमें जाओ कि सर हमको ये प्रॉब्लम है इसके बारे में बताइए, तो हम उसके लिए आपको डेफिनेटली ज़रूर हेल्प करेंगे। और दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Facebook Page का लिंक मिलेगा, उस Facebook Page में लिंक पर क्लिक करके आप हमारे Facebook Page से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि हम आपको वहाँ पर मॉर्निंग अपडेट्स देते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। तो आप उस Facebook Page को ज़रूर ज्वाइन करें। और दोस्तों यदि कोई प्रश्न है तो comment बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम उसका आपको बहुत जल्द रिप्लाई कर देंगे। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, और अगर आपका कोई फ्रेंड है, खास फ्रेंड है, तो उसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि अगर उसको पैसे की कमी है और पैसे की कमी के चलते वो coachingcenter नहीं खोल पा रहा, तो इस वीडियो को देखने के बाद वो coachingcenter भी खोल सके। तो I hope दोस्तों आपके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो के हम यहीं समाप्ति करते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए शुक्रिया।